तो दोस्तों हमें मिल चुका है एक गंदा और खाली बोतल, तो इसे हम क्लीन करेंगे और इसके साथ एक, एक छोटा सा experiment भी करेंगे। तो हम जहाँ पे धोने के लिए आए थे वहाँ पे पानी बिल्कुल भी नहीं है, पानी ख़त्म हो गया है। तो इसे रखते हैं साइड में और आपको दिखाते हैं मेन रीज़न क्या है। एक्चुअली में हम गांव में रहते हैं और हम टैप कॉल के भरोसे पे जीते हैं, तो ये गर्मी का मौसम है तो ऐसे ही चलता रहेगा। अब ठीक है, पानी का कमी तो है भाई, लेकिन हम पानी को वेस्ट नहीं कर सकते, ठीक है। तो आज का जो experiment होने वाला है वो सोलर एनर्जी से लाइट बनाएंगे, ठीक है। सोलर मतलब जब तक धूप रहेगा तब तक हमारा लाइट जलता रहेगा, ऐसे एक experiment हम करेंगे। तो गाइस यार ये मैं हूँ और ये कुछ एलिमेंट्स है जो इस प्रोजेक्ट में हेल्प करेगा। तो ये कैसे काम करेगा, देखो ये बॉटल है ना, इसे हम हाफ ऑफ हाफ इस बोर्ड के माध्यम से फंसा देंगे बीच में, और इसे हम किसी भी जगह पे लगा सकते हैं ताकि सोलर एनर्जी को यूज़ कर सकते हैं। कैसे आपको दिखाते हैं, ये देखो एक दो तीन, अगर हम ऐसे कुछ घरों में लगा दे तो ये रोशनी पैदा कर सकता है। तो अपने टकला सर को ढकते हैं और भाई हम इस experiment को एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। तो इसे करने के लिए तो पहले हमें जो है बोर्ड को थोड़ा सा होल करना पड़ेगा, बिल्कुल बीचों बीच, और ठीक हिसाब से आपको होल करना पड़ेगा, ठीक है। देखो भाई लोग, सोलर लाइट को इस्तेमाल करके बहुत सारे प्रोजेक्ट बनाए जा सकते हैं, लेकिन ये सबसे आसान और कोई खर्चा भी नहीं होगा। मैं तो एक रुपया भी इसमें खर्चा नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो भाई लोग ये काम फिनिश हो चुका है। अभी इस बॉटल में पानी भरना पड़ेगा। तो इस बॉटल में थोड़ा डैमेज आ गया था, मुझे पता नहीं था, बट जब भी मैं पानी भरा और इसको उठाया तो भाई देखने को मिला ये बोतल ना बिल्कुल लीकेज है, ठीक है। तो हमने इसके जगह पे और एक नए बोतल अरेंज किया और उसमें पानी भर के भाई यहाँ पे हमने जो है इस बोर्ड पे हम सेट कर रहे हैं। और सेट करने के बाद हम स्टेपलर से अच्छी तरीके से एक ढांचा बना रहे हैं ताकि ये जो है देखने में थोड़ा घर की तरह लगे और ये घर के ऊपर रहे, मतलब ये जो ये जो हिस्सा है ये घर के ऊपर होगा और नीचे के हिस्सा जो आपके घर के अंदर होगा जो लाइट प्रोवाइड कराएगा। तो हमारे पास एक आर्टिफिशियल मतलब बैटरी वाला टॉर्च लाइट है, तो इसके माध्यम से हम आपको दिखाते हैं किस तरह से ये काम करेगा। मान लो ये टॉर्च लाइट एक सूरज है, ठीक है, और इस सूरज अगर रोशनी देता है तो अंदर भी रोशनी पहुंचेगा इस बोतल के माध्यम से। अगर इस बोतल में पानी भरा रहेगा तो ही पहुंचेगा, मतलब ऐसे भी पहुंचेगा, लेकिन पानी अगर रहेगा तो अच्छा दिखेगा भाई, रोशनी अच्छे मिलेंगे, ठीक है। और आप देख सकते हो ऐसे कुछ देखने को मिलता है, ठीक है। अगर रोशनी आए, मतलब अगर आप सोलर सिस्टम को यूज़ करते हैं तो। अब मैं इस चीज़ को मैं अपने रूम में दिखाऊंगा, अपनी खिड़की में सेट करके दिखाऊंगा। भले कि ये खिड़की में सेट करने के लिए नहीं है, पर भी मैं आपको इस खिड़की में सेट करके दिखाऊंगा किस तरह से ये काम करता है। तो देख सकते हो लाइट ही लाइट हो रहा है कि नहीं है, बहुत तेज़ रोशनी आ रही है कि नहीं। तो गाइस अभी हम मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो के साथ, कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, ठीक है।